देश के अलग अलग राज्यों में फंसे हुए लोगों को उनके घर पहुंचाने के लिए सरकार श्रमिक स्पेशल ट्रेन चलाने जा रही है, ताकि दूसरे राज्यों में फंसे हुए लोग वापस अपने घर जा सकें। Railway ने कहा कि स्थानीय सरकार प्राधिकार टिकट का किराया एकत्र कर और पूरी राशि Railway को देकर यात्रा टिकट यात्रियों को सौंपेंगे। हर एक श्रमिक स्पेशल ट्रेन का एक गंतव्य होगा और ये बीच में नहीं रुकेगी। सामान्य तौर पर श्रमिक स्पेशल ट्रेन 500 किलोमीटर से अधिक की दूरी के लिए चलेगी। ये ट्रेन गंतव्य से पहले बीच में किसी स्टेशन पर नहीं रुकेगी। पूरी लंबाई वाली ट्रेन में यात्री सोशल डिस्टेंस का पालन करते हुए बैठेंगे और बीच वाली सीट पर कोई नहीं बैठेगा। इस तरह की हर ट्रेन में लगभग 1200 यात्रियों को ले जाया जाएगा। ट्रेन में जाने के लिए कुछ नियमों का पालन करना भी जरूरी है। सभी यात्रियों के लिए चेहरे पर मास्क लगाना जरूरी होगा। राज्य के अधिकारी यात्रियों को मास्क इस्तेमाल करने के बारे में परामर्श देंगे। Railway ने कहा कि संबंधित राज्य यात्रियों को आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड करने के लिए प्रोत्साहित करेगा। 12 घंटे से अधिक के गंतव्य की स्थिति में यात्रियों को एक बार का भोजन Railway द्वारा उपलब्ध कराया जाएगा। सभी क्षेत्रीय महाप्रबंधकों को जारी निर्देशों में कहा गया कि यदि किसी चरण में सुरक्षा, संरक्षा, स्वास्थ्य प्रोटोकॉल का उल्लंघन होता है तो Railway को श्रमिक स्पेशल ट्रेन को रद्द करने का अधिकार है। भारतीय Railway ने लॉकडाउन की वजह से फंसे लोगों को निकालने के लिए श्रमिक स्पेशल ट्रेन चलाने की शुक्रवार को मंजूरी दी थी। श्रमिक स्पेशल ट्रेन में कौन-कौन जा सकता है वो भी हम आपको बता देते हैं। लॉकडाउन की वजह से देश भर में फंसे प्रवासी मजदूरों, छात्रों, कामगारों, पर्यटकों, छात्रों को उनके गृह राज्य पहुंचाने के लिए केंद्र सरकार ने श्रमिक ट्रेन चलाने का फैसला लिया। ये ट्रेन केवल उन्हीं लोगों के लिए संचालित की जा रही है जो लॉकडाउन की वजह से फंस गए हैं। इसके लिए स्थानीय प्रशासन के आवेदन यात्रियों को विवरण देना होगा, जिसके बाद अनुमति दी जाएगी। इन ट्रेनों को राज्य सरकार के अनुरोध पर चलाया जाएगा। यात्रियों को स्क्रीनिंग के बाद ट्रेन में बैठने दिया जाएगा। कई राज्यों की रिक्वेस्ट के बाद देश के आठ राज्यों में फंसे उत्तर प्रदेश, झारखंड और बिहार के करीब ग्यारह हजार प्रवासियों को लेकर शनिवार को 10 स्पेशल ट्रेन रवाना हुई। लोगों को उनके घर तक पहुंचाने के लिए और भी ट्रेन चलाई जाएंगी। इन ट्रेन में सोशल डिस्टेंसिंग का पूरी तरह से ध्यान रखते हुए यात्रियों को जाने की अनुमति दी जाएगी।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.